Hello friends, welcome to our YouTube channel. Friends, आज हम इस वीडियो में ये देखेंगे कि हम शॉपिफाई को फ्री कैसे यूज कर सकते हैं। क्या शॉपिफाई हमको एक ऑप्शन दे रहा है कि हम फ्री इसका यूज कर सकते हैं as a developer purpose हम यूज करना चाहें, या फिर हम शॉपिफाई यह थीम को परचेज करके चेक करना चाहें, या फिर एक ऐसा प्लेटफॉर्म जैसे हम अगर वर्डप्रेस या फिर अलग काइंड ऑफ जो प्लेटफॉर्म्स होते हैं लारावल या फिर कुछ भी और रिएक्ट या Vue.js हम लोकल सर्वर पे भी ट्राई करते हैं। तो क्या शॉपिफाई हमें ये एक ऑप्शन देता है कि क्या हम इसको लोकल ट्राई कर सकते हैं? तो चलिए हम देखते हैं। तो सबसे पहले जो शॉपिफाई में मोस्टली होता है वो उसके अगर आप देखोगे तो वो फ्री पेड प्लान रहता है। फ्री आपको कुछ दिन का ट्रायल देंगे। ये 3 दिन पहले वन वीक का होता था, अब ये 3 मंथ का हो गया। तो ये प्लान्स हैं इसके आपके जो मंथ है और अकॉर्डिंग आपको जो भी, तो ये हमें एक फ्री ट्रायल नहीं दे रहा है, हमें एक पेड प्लान दे रहा है। अगर हम इसका यूज करें ईमेल का, किसी ईमेल का ये भी यूज करें तो हमें वो एक फ्री ट्रायल दे रहा है 3 डेज़ के लिए। बट शॉपिफाई पार्टनर एक ऑप्शन हमें शॉपिफाई प्रोवाइड करता है, जिसमें हम क्या करते हैं कि अकाउंट को, स्टोर को क्रिएट कर सकते हैं। इससे हमारा ये बेनिफिट होता है कि एज अ डेवलपमेंट पर्पस हम इसको यूज कर सकते हैं। ये फ्री है और इसमें कोई कॉस्ट आपको देना नहीं पड़ता है। इसके अलावा अगर आप इसमें पेड करते हो तो जो भी अगर जब थीम हम क्रिएट करते हैं या फिर कोई भी हम इसमें स्टोर बनाते हैं और उसको हम सेल करते हैं तो उसमें 20% हमें बेनिफिट मिलता है, तो इससे हम अर्न भी कर सकते हैं। तो शॉपिफाई पार्टनर बनाने के लिए क्या है कि आपको शॉपिफाई पार्टनर पे क्लिक करना होगा। उसके बाद हमें शॉपिफाई पे एक अकाउंट क्रिएट करना होगा। हम इसमें ज्वाइनिंग now कर लेते हैं अभी के लिए कि हम नया एक हमें अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। इसमें हमें ईमेल अपना फिलफिल करना पड़ेगा, जिसमें हम गूगल के थ्रू भी जा सकते हैं और अपना एक जो भी आपको गूगल का पहले बनाना हुआ हो उसको हम इसमें यूज़ करते हैं। क्रिएट अ शॉपिफाई अकाउंट हमारा ऑप्शन आ रहा है, हम एक शॉपिफाई अकाउंट को क्रिएट करते हैं। अब इसमें हमारे पास एक ऑप्शन आ रहा है सही कर तरह के, आप जो भी अपने को अकॉर्डिंग आपको सही लगे वो आप सही कर सकते हो और उसको फिल करके आप नेक्स्ट जो भी ऑप्शन है उसको आप फिल कर सकते हो। उसके बाद इसमें आपको यहाँ से ऑप्शन बोल रहा है कि ऑप्शन क्या क्या आपको जाएगा, तो आप अपना एड्रेस ये सब फिल कर सकते हो। Then आपको यहाँ पे ये फॉर्म का भरने को आएगा जॉब टाइटल, इसको आप फिल कर सकते हो या फिर आप फ़ोन नंबर भी दे सकते हो। 5।
हमें इस एग्री प्रोग्राम के लिए सबमिट रखना है और फिर हमारा एक क्रिएट पार्टनर अकाउंट अब क्रिएट हो रहा है। तो हमारा अकाउंट तो क्रिएट हो गया, बट हमें को वेरिफिकेशन का मेल जाएगा। हम वहाँ पे क्या करना है कि हमें जो भी हमारा मेल गया होगा, जो मुझे अभी मेल आया, उसे हमें वेरीफाई करना है। जब हम इसे वेरीफाई कर लेंगे तो हमारा बिजनेस मेल is verify हो जाएगा। और हम इधर से रिफ्रेश करके देख लेते हैं, हमारा बिजनेस में वेरीफाई हो गया। अब हम स्टोर पे जाएंगे और हमें एक डेवलपमेंट का स्टोर बनाना है। Request to store manage by client, ये हमें नहीं रखना है अभी, डेवलपमेंट के पर्पज़ से हम कर रहे हैं, तो हमें एक डेवलपमेंट का अकाउंट बनाना है। स्टोर नेम हम देख सकते हैं, ये पहले ही से हमारे पास, ये स्टोर पहले ही से है, तो कोई नहीं, हम कुछ भी ऐसा दे सकते हैं जो यूनिक हो, आप अपने अकॉर्डिंग आप दे देना। ऑनलाइन अगर आप सेल करना चाहते हो तो आप ऑनलाइन कर सकते हो, you can earn, और आप इसमें रेफरल भी कमा सकते हो। तो आप इससे बेनिफिट आप क्रिएट करके आप इसको सेल भी कर सकते हो और ये भी कमा सकते हो। तो अब हमें क्या करना है कि हमें एक क्रिएटर डेवलपमेंट स्कोर करना है। ये भी ऑप्शन है हमारे पास कि हम आप क्लाइंट को सेलिंग अनदर प्लेटफॉर्म पे भी कर सकते हो या नहीं कर सकते हो, तो हमें अभी रखना है। तो हमारा एक अकाउंट क्रिएट हो गया। याद रहे दोस्तों, ये हमने जो क्रिएट किया है बिना cost of any cost of है, ये फ्री है। आप इसमें आप बना सकते हो कोई भी डाटा और कोई भी स्टोर को बना के कोई भी थीम जनरेट करके एज ए डेवलपमेंट आप इसे फ्री यूज कर सकते हो। तो बेसिक्स फ्रेशर और गाइड जो भी गाइडेंस का नीड होता है उसके लिए आप इसको यूज कर सकते हो। तो ये हमारा एक स्टोर बन गया। अगर स्टोर को आप व्यू करोगे कि देखोगे तो हमारे पास अभी कुछ ऐसा आ रहा है। तो अभी हमें इसको सेटअप करना है, पर हमारा एक स्टोर क्रिएट हो चुका है। ओके, और इसमें एक डॉन थीम होता है, तो प्री बिल्ट हमें यहाँ पे आना चाहिए डॉन थीम। तो ये डॉन थीम अभी इंपोर्ट हो रहा है, जिसके कारण हमें दिख नहीं रहा था। आप पॉपुलर थीम, डॉन थीम जो भी है ऐड कर सकते हो। ये हमारा अभी इंपोर्ट हो रहा है, तो इसको एक टाइम लगेगा, बट हमारा एक स्टोर क्रिएट हो गया है। तो इस तरीके से दोस्तों हम शॉपिफाई का डेवलपमेंट पर्पज़ के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, और फ्यूचर में इसमें जो भी चेंज है या फिर अदर डेवलपमेंट पार्ट है, आप उसको ईजिली आप इंटरेक्ट कर सकते हो विदाउट एनी ऑफ कॉस्ट, और इसको सेल भी कर सकते हो।
ये हमारा थीम है। आप पासवर्ड इसको सेट करना चाहो तो सेट कर देख सकते हो। अभी हमारा स्टोर क्रिएट नहीं होगा, हमें अपना दिखाना पड़ेगा। तो हमारा थीम इंपोर्ट हो गया और ये हमारा स्टोर क्रिएट हो गया, प्रोडक्ट भी इंपोर्ट हो चुके हैं। अब आप इसमें कोडिंग करना चाहो तो कोडिंग आप स्टार्ट कर सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में हम इसका कोडिंग के पार्ट को समझेंगे और अदर फीचर्स को भी समझेंगे। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।